Welcome to Math Meetings. इस वीडियो में हम एवरीडे साइंस और जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं uh, जो कि ऑलमोस्ट हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, एमसीक्यूज़ की सूरत में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास पहला क्वेश्चन है, which of the following has maximum calories. Options आपको दिए गए हैं विटामिन्स, प्रोटीन्स, फैट्स या कार्बोहाइड्रेट्स। तो इनमें से किस में सबसे ज़्यादा कैलोरीज पाई जाती हैं? तो सही आंसर है इसका फैट्स में। फैट्स में सबसे ज़्यादा कैलोरीज पाई जाती हैं। दूसरा क्वेश्चन है, what kind of energy is stored in dry cell. जो ड्राई सेल्स होते हैं हमारे पास, उसमें किस तरह की एनर्जी होती है? तो ऑप्शंस आपके पास हो सकते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हो सकती है, केमिकल है या मैकेनिकल एनर्जी है। तो इसका आंसर है कि केमिकल एनर्जी जो है वो उसमें ड्राई सेल्स में स्टोर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारे पास, the planet nearest to sun is. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है, ऑलमोस्ट ये हर तरह के एग्जाम में पूछा जाता है। The planet nearest to sun is Mercury. तो इसका आंसर है कि मरकरी। जो हमारे पास प्लैनेट्स की जो ऑर्डर है, मरकरी है, वेनस है, अर्थ है, मार्स है, तो ये जो हमारे पास इसका ऑर्डर दिया गया होता है वो इस तरह से होता है कि जो प्लैनेट सूरज के करीब तरीन है उस हिसाब से, तो जो सबसे पहले प्लैनेट आता है वो सूरज के सबसे ज़्यादा पास है। मरकरी पहले नंबर पर आता है उस ऑर्डर में, तो मरकरी जो है वो सूरज के सबसे ज़्यादा करीब तरीन प्लैनेट है। Which planet is known as morning star. कौन सा प्लैनेट जो है उसे मॉर्निंग स्टार भी कहा जाता है? तो इसका आंसर है वीनस, क्योंकि जो वीनस है वो ज़मीन के जो हमारा प्लैनेट अर्थ है उसके सबसे करीब तरीन सियारा है, इसलिए वीनस को मॉर्निंग स्टार भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, which food contains the highest concentration of protein and iron. तो इन ऑप्शंस में से आपने बताना है कि कौन सा जो है प्रोटीन्स और आयरन की कंसंट्रेशन किस में सबसे ज़्यादा होती है, मीट में या वेजिटेबल्स में या फ्रूट्स में। तो इन ऑप्शंस में से जो मीट है, मीट में प्रोटीन और आयरन की कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following disease is caused by virus. ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है। डिफरेंट जो है वो आपको डिजीज़ ऑप्शंस में दी गई होती हैं, उसमें से आपने बताना होता है कि कौन सा जो है वो वायरस की वजह से डिजीज़ फैलती है।
यहाँ पर है कॉलरा और या मलेरिया या स्मॉल पॉक्स। तो हमें पता है कि जो स्मॉल पॉक्स है ये एक वायरल वायरस की वजह से फैलती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, which of the following is not a primary colour. कौन सा इनमें से प्राइमरी कलर नहीं है? ग्रीन, रेड, ब्लू या ऑरेंज। तो हमें पता है कि जो तीन प्राइमरी कलर्स होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, ग्रीन, रेड और ब्लू। या आप इसको P G R, blue, green, red, इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि जो प्राइमरी कलर हमारे पास होते हैं वो ब्लू, ग्रीन और रेड होते हैं। तो इस तरह ऑरेंज जो है वो प्राइमरी कलर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sunlight is a source of which vitamin. आपको ऑप्शन दिए गए हैं vitamin A, vitamin B, vitamin D. इनमें से कौन सा विटामिन जो है वो हमें सूरज की रोशनी से हासिल होता है? तो ऑप्शन सही है विटामिन डी। सूरज की रोशनी से हमें विटामिन डी मिलता है। Question number nine, which of the following protects the body against disease and infection? Red blood cells, white blood cells या प्लेटलेट्स। तो कौन से जो हैं ब्लड के सेल्स जो कि हमें इंसानी बॉडी को डिजीज़ या इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करते हैं, तो वो हैं white blood cells. Question number ten, the biggest planet is. जो सोलर सिस्टम में सबसे बड़ा सैयारा कौन सा है, तो वो है जुपिटर। इससे रिलेटेड एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी होता है कि कौन सा जो प्लेनेट है उसके सबसे ज़्यादा मून है। जैसे हमारा प्लेनेट अर्थ है, अर्थ का सिर्फ एक ही चांद है, तो जो जुपिटर है प्लेनेट इसके सबसे ज़्यादा चांद होते हैं। जितने भी प्लैनेट्स हैं सबसे ज़्यादा बड़ा सैयारा भी यही है और इसके सबसे ज़्यादा चांद भी रखता है ये। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, haematology is the study of blood. तो जो ये होता है कि डिफरेंट ब्रांचेस होती हैं कि ये इसकी स्टडी क्या कहलाती है या इंसेक्ट्स की स्टडी क्या कहलाती है, इस तरह से तो ये क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, a device that converts chemical energy into electrical energy is called generator, UPS या बैटरी। तो सही ऑप्शन है बैटरी, कि इस तरह का डिवाइस जो कि केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है वो बैटरी है।
Question number 13, ecosystem refers to, यानी कि इकोसिस्टम का क्या मतलब होता है? इकोसिस्टम का मतलब होता है हमारा अर्थ इन्वायरमेंट। इकोसिस्टम का मतलब है अर्थ इन्वायरमेंट। क्वेश्चन नंबर 14 है, which is the most abundant colour in nature. Naturally जो है वो सबसे ज़्यादा, अ, पाया जाने वाला कलर कौन सा है? ब्लू, वाइट या ग्रीन? तो ऑब्वियसली ग्रीन जो है वो नेचर में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला कलर है। क्वेश्चन नंबर 15 है, isotopes are atoms of same element with different number of, यानी कि जो एलिमेंट के आइसोटॉप्स होते हैं उनमें किन पार्टिकल्स की तादाद डिफरेंट होती है। तो हमें पता है कि एलिमेंट का जो एटॉमिक नंबर होता है उतने ही उस एलिमेंट के अंदर इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, और हमें ये भी पता है कि इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स की तादाद एक एलिमेंट के अंदर बराबर होती है, यानी कि अगर किसी एलिमेंट में 7 इलेक्ट्रॉन्स हैं, उसका एटॉमिक नंबर 7 है, तो उसमें 7 ही प्रोटॉन्स होंगे, लेकिन जो न्यूट्रॉन्स हैं उनकी तादाद डिफरेंट होती है। तो आइसोटॉप्स में भी एलिमेंट के जो आइसोटॉप्स होते हैं उनमें भी न्यूट्रॉन्स की तादाद डिफरेंट होती है। तो सही ऑप्शन इसका आंसर क्या है? Neutrons. Question number 16, sound can not travel through, यानी कि किस मीडियम में से जो साउंड्स हैं वो ट्रैवल नहीं कर सकती। ऑप्शंस हैं वैक्यूम, सॉलिड या गैस। तो इसका आंसर है वैक्यूम। साउंड जो है वो वैक्यूम में से ट्रैवल नहीं कर सकती। Question number 17, for galvanizing of iron which of the following metals is used. Iron की गैल्वनाइजिंग के लिए कौन सी जो मेटल है वो यूज़ की जाती है? कॉपर, लेड या जिंक? तो सही ऑप्शन है जिंक, कि आयरन की गैल्वनाइजिंग जब की जाती है उसमें जिंक मेटल यूज़ की जाती है। Question number 18, breeding and management of bees is called. Bees यानी कि शहद की मक्खियों का जो मैनेजमेंट है या उनकी ब्रीडिंग है वो क्या कहलाता है? उसकी स्टडी को हम क्या कहते हैं? एपीकल्चर। सही ऑप्शन है एपीकल्चर। क्वेश्चन नंबर 19 है, enzymes are made up of. Enzymes जो हैं वो किन से बनते हैं? तो हमें पता है कि एंजाइम्स जो हैं वो प्रोटीन्स से बनते हैं। एंजाइम्स एक्चुअली प्रोटीन्स ही होते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, 1 ounce is equal to how many grams. 1 ounce कितने ग्राम्स के बराबर होता है? तो ऑप्शन आपके पास इस तरह से हो सकते हैं, 28.85, 28.65 या 28.35। तो 1 ऑन्स जो है वो 28.35 ग्राम के बराबर होता है। Thanks for watching. Subscribe for more videos.